Hello Future millionaires, आज हम बात करने जा रहे हैं Tata Power के शेयर के बारे में। हम इसके चार्ट पैटर्न को देखेंगे और फिर एनालाइज करेंगे कि मंडे की ओपनिंग में आपको इसके अंदर एक तेज़ी देखने के लिए मिलेगी या फिर इसके अंदर आपको एक मंदी देखने के लिए मिलेगी। तो आइए चार्ट पैटर्न को देख के एनालाइज करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे इसका वन आवर का चार्ट पैटर्न खोला हुआ, आप देख सकते हो। अगर आप सबसे पहले बात करो तो आप यहाँ पे देखो, ये जो स्टॉक है इसने यहाँ पे डबल टॉप बनाया है और डबल टॉप का मतलब होता है डाउन ट्रेंड, तो एक बुरी साइन है Tata Power के लिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके फिलहाल के ट्रेंड की। तो आप देखो इस स्टॉक ने काफ़ी टाइम से 202 के ऊपर अपना एक सपोर्ट बनाया हुआ था, उसके बाद उसने यहाँ पे ये जो अपना सपोर्ट है इसको तोड़ दिया और यहाँ पे उसने नीचे दूसरा सपोर्ट बना लिया 197 का। उसके बाद आप देख सकते हो ये स्टॉक अच्छे टाइम तक एक अप ट्रेंड के अंदर था। अब बात करते हैं इसके सपोर्ट्स की। तो आप यहाँ पर देखो जो फिलहाल का सपोर्ट है वो इस स्टॉक के लिए 206 के पास एक अच्छा सपोर्ट है। यहाँ से नीचे अगर ये जाता है तो इसका सेकंड सपोर्ट है 202 का, और अगर ये अपने इस वाले सपोर्ट को भी तोड़ देता है तो इसका लास्ट सपोर्ट है इससे नीचे वाला 197 का। बात करते हैं इसके रेसिस्टेंस की, तो आप देख सकते हो फिलहाल इस स्टॉक का जो रेसिस्टेंस है वो है 210 का। अगर ये स्टॉक 210 के रेसिस्टेंस को तोड़ता है तो इसका नेक्स्ट जो रेसिस्टेंस है वो है 212 का। अगर इन दोनों रेसिस्टेंस को तोड़ देता है तो आपको इस स्टॉक के अंदर एक अच्छी तेज़ी देखने के लिए मिल सकती है, और अगर ये जो स्टॉक है ये आपको यहाँ पे सपोर्ट तोड़ता है तो आपको स्टॉक के अंदर एक अच्छी करेक्शन देखने के लिए मिल सकती है। तो ये पूरी एनालिसिस थी Tata Power के ऊपर। अगर आपको एनालिसिस पसंद आई हो तो लाइक करो, कमेंट करके जरूर बताना, और स्टॉक मार्केट से जुड़ी सभी इन्फॉर्मेशन के लिए अभी सब्सक्राइब करो Paisa Grower को।